आप सब युवा हैं, आपको लगता है कि ये ये जो बच्चे होते हैं ये ईश्वर और अल्लाह की देन होती है, इस पर अपनी को आप कुछ कहना चाहते हैं इसमें?
होगी तो जनसंख्या
सर मेरा नाम आतिफा शेख है और मैं एक खुद मुस्लिम फैमिली से हूँ। मेरा क्वेश्चन ये है आपसे कि population control होनी चाहिए। मैं एक मुस्लिम हूँ कि ये चीज़ समर्थन करी तो आप क्यों नहीं कर रहे समर्थन? ये पूरे देश के लिए, ना कि ये आपके लिए पर्सनली, ना ये असदुद्दीन ओवैसी के लिए है, ये सारे हिंदुस्तान वासियों के लिए है। तो ये चीज़ होनी चाहिए।
पॉइंट
ये ना कि किसी टारगेट, ये ना ही किसी हिंदू मुस्लिम किसी को भी टारगेट नहीं किया जा रहा। बट एक मैं खुद मुस्लिम हूँ, बट मैं इसके समर्थन में हूँ कि population control होनी चाहिए।
जारी होगा।
नहीं नहीं देखिए ऐसे ऐसे किसी को
मैं मुस्लिम हूँ और मुझे मुस्लिम होने पे भी गर्व है कि मैं मुस्लिम हूँ, लेकिन population control होनी चाहिए सर।
बेटा सवाल देखिए हम
नहीं नहीं सवाल नहीं, सवाल उनका है, जवाब देना पड़ेगा।
मैं आपसे
जवाब ले
आप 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 इसको मुसल आप इसको हिंदू मुसलमान के दायरे में क्यों देखते हैं?
जवाब ले लीजिए आप आप।
असदुद्दीन ओवैसी ने बोला, खुले मंच से बोला।
देखिए आप आप देखिए ये सारे लोग ना तथ्यों से भाग रहे हैं, खासतौर से ये दोनों और हमारे अंकर साहब।
अच्छा ये भी बच्चे भी नहीं, ये बच्चे भी भाग रहे हैं क्या?
ये तथ्यों से क्यों भाग रहे हैं? नहीं, अब मैं
क्या तथ्य है बताइए, तथ्य
बच्चे भी भाग रहे हैं।
देखो मुझे जवाब नहीं दे रहे, मुझे जवाब नहीं देने देंगे ये।
मतलब वो सवाल पूछने वाले भी तो अच्छे से भाग रहे हैं।
हम population control के फेवर में हैं। हम तो ये बता रहे हैं कि मुसलमान population control कर रहा है, सबसे ज्यादा कॉन्ट्रासेप्टिव यूज कर रहा है, ये हमें ब्लेम क्यों कर रहे हैं?
तो सर ये चीज आप यहाँ पे बोल दीजिए पब्लिक के सामने कि आप इस चीज पे समर्थन पे हैं।
अरे भाई हमने आप
आप ये चीज समर्थन में दे दीजिए।
पब्लिक कह रही है जी।
मैं क्या बोल रहा हूं, आपने
आप ये तो पब्लिक बोले, पूरे हिंदुस्तान चाहती है कि
चलो बड़ा दिल
अरे भाई आप आपने सुना नहीं,
population control होनी चाहिए, तो आप इस चीज के
बोलो।
मैं मैं रिपीट कर रहा हूं,
समर्थन में बोल दीजिए ना।
कहो आप जरा, कहो
मैं रिपीट कर रहा हूं।
हाँ बोलिए।
सर, कहो।
देखिए मुसलमान, देखिए हम population control करने के समर्थन में हैं।
बिल का समर्थन करेंगे और बिल का भी समर्थन करेंगे।
मुसलमान सबसे ज्यादा कॉन्ट्रासेप्टिव यूज करता है हिंदुस्तान में, मुसलमान की तेजी से जनसंख्या कंट्रोल हुई है और ये
अगर ये बिल आती तो क्या आप समर्थन करेंगे इस बिल का?
अरे आप जनसंख्या दर देखिए कैसे बढ़ रही है और आप आप उनके साथ भी गलत कर रहे हैं।
हमारा तो कैसे चार दशमलव चार से दो दशमलव तीन कैसे रह गई फिर आप बताइए।
सवाल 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 सवाल।
ये।
सर जो बीजेपी का एजेंडा और सर ये आरएसएस का एजेंडा बता के विरोध में रहते हैं हमेशा, कम से कम अब भारत के संदर्भ में ये तो ज़रूरी हो गया, ये तो सबको समझ में आ जाना चाहिए कि कितना ज़रूरी है सर population बिल। अब तथ्यों पे जाएं तो, तो टू परसेंट लैंड, लैंड है और हमारा, अ, सिक्सटीन population, population है, ये तो समझना चाहिए।
बहुत अच्छा पॉइंट है, बहुत अच्छा पॉइंट है। एक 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 थॉट मैं रखना चाहता हूं यहां पर, क्योंकि इस पर गंभीरता से बात होनी चाहिए। और तस्लीम रहमानी, मैं आपके पास आता हूं इस विषय को लेकर। तस्लीम रहमानी, डिस
अच्छा, मैं सोच रहा था कि मैं तो इररेलेवेंट हो गया अब, क्योंकि ये डिबेट तो
डिस
आपने समर्थन कर दिया
अनसाइंटिफिक हो
डिस ना ना
ना,
रही है।
आप क्यों इरेलीवेंट हो गए?
आपने समर्थन कर दिया।
मैं समर्थन कर दिया तो मैं इररेलेवेंट हो गया।
हमारे लिए तो जितने मेहमान आए हैं वो सब रेलिवेंट है, मेरे जो ऑडियंस है वो सब रेलिवेंट है, मेरे यहाँ पर जो स्टूडियोज में मेरे मेहमान हैं, व्यूअर्स हैं यहाँ पर जो आपको देख रहे हैं वो सब रेलिवेंट है। एक सवाल मैं पूछना चाहता हूं, disbalance of population, disbalance of population ये भी होता है कि एक तबका बढ़ जाए और इतना बढ़ जाए जैसे कश्मीर में हुआ, वो दूसरे तबके को बाहर कर दे।
और जो हमने झारखंड में देखा, झारखंड में जो हुआ वो एक बहुत बड़ी झांकी है, वो एक बहुत बड़ी झांकी है जहां पर कहा गया कि संडे की छुट्टी बंद करके जुम्मे की छुट्टी होनी चाहिए, शुक्रवार की छुट्टी होनी चाहिए, क्योंकि यहां पे population अब मुस्लिम बहुल ज्यादा हो गई है। जबकि यूएई एक ऐसा देश है जो मुस्लिम बहुल देश है और वो फ्राइडे की छुट्टी, वो अपना वीकेंड फ्राइडे सैटरडे को नहीं करता, अब वो सैटरडे और संडे को अपना वीकेंड करता है। तो क्या आपको लगता नहीं है कि जब ऐसी सोच होगी, ऐसे विचार होंगे, तो खतरा होगा, डर भी होगा मन के अंदर?
देखिए, मैं समझता हूं कि हम यहां पर population के ऊपर बहस करने आए हैं और population control और देश की आबादी, उसका बढ़ता हुआ और उसके खतरात, ये मेरे सामने मौजू है। ये जो आप चीज़ें लेकर आ रहे हैं, ये चीज़ें सोशल डिस्टर्बेंसेस की चीज़ें हैं, सोशल एंड एडमिनिस्ट्रेटिव डिस्टर्बेंसेस के ये इश्यूज हैं जिसे आप population control में मिक्स कर रहे हैं।
नहीं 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 नहीं, बिल्कुल बिल्कुल मिक्स होंगे दोनों चीजें, बिल्कुल मिक्स होंगे, बिल्कुल मिक्स होंगे ये चीजें।
और यहीं पर, यहीं पर नहीं, नहीं, ये आपका नुक्ता नजर हो सकता है, ये आपका हो सकता है।
बिहार के अंदर पीएफआई
नहीं, आप
सर केवल झारखंड में क्यों?
पकड़ी गई है, बिहार के अंदर पीएफआई
सवाल, आप नहीं,
केवल झारखंड में
पकड़ी गई है, उनका
नहीं, नहीं,
तीन तीन है
एजेंडा
ये, ये
प्रतिबंधक।
इस्लामिक देश बनाने का था।
सोशल, सोशल एडमिनिस्ट्रेटिव डिस्टर्बेंस का इशू है, population का इशू नहीं
बिल्कुल मिक्स होंगी ये चीजें,
सर पीएफआई के पास एक डॉक्यूमेंट, पीएफआई के दो आतंकियों के पास एक लेटर पकड़ा गया है।
है। और इसलिए मैं सवाल करना चाहता हूं, आप डाइल्यूट मत कीजिए, डाइल्यूट मत कीजिए। सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट देश का इशू है।
रहमानी साहब, रहमानी साहब, एक सेकंड, एक सेकंड सर, सर दो आतंक,
आप इसको डाइल्यूट करके मजाक
वो भी देश का इशू है,
दो आतंकियों के
उड़ाते हैं इस इशू का,
देश के
पास सर
मजाक उड़ाते हैं आप, आप
पीएफआई, ये मजाक
नहीं
इस इशू का।
उड़ाना नहीं है,
नहीं, आप इस इशू का मजाक उड़ाते हैं। और ये रीजन है कि आठ साल
सर,
बोलने दीजिए उनको।
में मोदी जी एक मर्तबा बिल नहीं लेकर आ सके, डिमांड के बावजूद उनका प्राइवेट मेंबर बिल आता है उन्हीं की पार्टी का, उसको लैप्स हो जाने पे मजबूर होता है, डिस्कशन में नहीं आता।
एक सेकंड, आपने, आपने तस्लीम रहमानी, एक सेकंड, आप एक सांस में बोल रहे हैं, पानी पीजिए, एक बात सुनिए, सवाल सुनिए।
2021 में यूपी का लॉ कमीशन बिल ड्राफ्ट करके देता है, योगी जी उसको रिजेक्ट कर देते हैं। क्यों आखिर, क्यों, क्यों आखिर इस देश में जनसंख्या नियंत्रण का कानून आज तक नहीं आता?
रहमानी साहब, मैं आपको रहमानी साहब, मैं आपको, मैं आपको एक मिनट और दे दूंगा, पानी पी लीजिए।
देखिए,
एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड,
आप, आप राजनीति करते, आप
नहीं नहीं,
मैं आपको एक मिनट और दे
देश के
मैं बस ये कह रहा
दूंगा।
इशू पे राजनीति करते,
हूं आपको कि जनसंख्या
रुकना पड़ेगा, रुकना, रुकना
धर्म के आड़ में मारते,
बढ़ाने में कितनी मेहनत लगा रहे हैं, अगर रोकने में लगाते तो इतना
पड़ेगा, रुकना पड़ेगा। नहीं नहीं, ये इंपॉर्टेंट है
आप गलत
जोर से बोलना नहीं
व्यूअर्स, ये
कर रहे हैं।
पड़ता इनको।
इंपॉर्टेंट है। ना ना ना, मैं, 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 मैं दोबारा रिवाइंड करूंगा पूरी चीज को। ना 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 ना, अभी यहीं रुकेंगे सर। आपने बोला कि आप दोनों चीजों को मिक्स कर रहे हैं और ये मिक्स नहीं होना चाहिए। सही कहा आपने, दोनों चीजों को मिक्स नहीं करना चाहिए। लेकिन झारखंड में जो हुआ वो वाकई बहुत बड़ी खबर है, बहुत बड़ी खबर है, जहां पर मुस्लिम कम्युनिटी ज्यादा हो गई, इसलिए संडे की छुट्टी बदल के जुम्मे की छुट्टी कर दी गई। उसके बाद यहां नहीं रुकता मामला, रुकिए रुकिए, सुनिए अभी आगे। अब जो पीएफआई का खुलासा हुआ है, जो बिहार मॉडल का, वहां पर तो और ही कुछ बातें निकल के सामने आ रही हैं। क्या आपको लगता नहीं है डिस जो बात योगी आदित्यनाथ कह रहे हैं वो उस बात में इंपॉर्टेंस इसलिए है कि डिसबैलेंस ऑफ द सोसाइटी अगर होगा, डिसबैलेंस ऑफ द population अगर होगा, तो दोबारा हिंदुस्तान में कश्मीर होगा।
तीस सेकंड में इसका जवाब।
देखिए, आप आप Population का जो भी ग्रोथ का रेशो है, उस रेशो को अगर सामने रखेंगे तो population का वो डिसबैलेंस जो योगी जी बता रहे हैं उसका कोई आसार नहीं है। साइंटिफिकली वो एक मिथ है और उस मिथ के जरिए भ्रमित किया जाता है पूरे देश को।
अरे हिंदुओं की इतनी Population होने के बाद उनकी ग्रोथ देख लीजिए, मुस्लिम्स की ग्रोथ देख लीजिए।
दूसरा जो इशू नहीं है ना, अरे रोजाना कब हो रहा है? आप ही ने जो स्टैटिस्टिक दिए 1951 से
सर मैं तस्लीम साहब से क्वेश्चन कर रहा हूं सर।
ठीक है, ठीक है, ठीक है,
लेके अब तक कम होता
तस्लीम साहब,
ओके ओके
चला गया,
तस्लीम साहब,
ओके।
आप ही बता रहे 32 से
तस्लीम साहब,
Surajpal Singh Ammu, then Shivam Tyagi.
24% रह गया।
प्रधानमंत्री के बिहार दौरे के समय दो आतंकवादी को पकड़ा गया, उनके पास से कुछ कागजात बरामद किए गए, उसके अंदर स्पष्ट लिखा हुआ है कि अगर हिंदुस्तान के जो मुसलमान हैं उसके 10% मुसलमान भी हमारे साथ आ जाएंगे तो दो हज़ार सैंतालीस में दोबारा से यहाँ पर मुगलों की तरह हमारा इस देश पर राज होगा। वो डॉक्यूमेंट में लिखा हुआ है सर, डॉक्यूमेंट में नहीं, नहीं है सर, नहीं है, लिखा हुआ है पेपर में।
ये दीवाने की बढ़ है, दीवाने की बढ़ है, ये पॉसिबल नहीं है, ये पॉसिबल, लिखते रहिए, लिखते रहिए, ये
मैं सर आप ही के चैनल पर, आप ही के चैनल पर
बोलो कुछ
पॉसिबल नहीं है,
वो
भी चलाओ आप।
ये डराइए मत, ये डराने
डॉक्यूमेंट दिखाया गया है सर।
नहीं, क्या आप क्या कह रहे
सर
का काम है,
हैं?
अगर, अगर वो
बिहार
ये डराने का काम है,
डॉक् सर,
पुलिस ने पकड़ा, कुछ भी बोलो, कुछ भी।
ये इस देश के 100 करोड़
अगर वो डॉक्यूमेंट,
आप बिहार पुलिस को झूठा
हिंदुओं को डराइए मत,
अगर वो डॉक्यूमेंट सर,
मान रहे हैं।
ये पॉसिबल नहीं है और हम नहीं चाहते, हम नहीं चाहते, हम हिंदू राष्ट्र नहीं चाहते,
सर अगर तस्लीम साहब आप बहुत सीनियर हैं, आप बड़े सीनियर हैं सर,
सूरजपाल
हम
एक सेकंड,
सिंह अम्मू,
इस्लामिक राष्ट्र नहीं चाहते,
एक सेकंड, एक सेकंड,
किसी
हम सिख राष्ट्र नहीं
अरे
आतंकवादी ने कागज में कुछ
चाहते, हम ईसाई राष्ट्र
सर रुको ना
भी लिख दिया, आप उसे
नहीं चाहते,
सर,
देश में चला रहे हैं।
हम
एक सेकंड,
भाई वो
कॉन्स्टिट्यूशनल
एक सेकंड,
आतंकवादी है,
देश चाहते हैं।
एक सेकंड
आतंकवादी की तरह ट्रीट करो।
आ, आप डरा रहे हो,
सर, इनका एजेंडा है
उसने तो स्टेटमेंट में मानते डॉक्टर भीमराव
आप दे, देश के विभिन्न
अमीश,
अंबेडकर
वर्गों के बीच डर
इनका
ने दे दिया
पैदा
एजेंडा है दो हज़ार सैंतालीस में पुनः ये अपना राज इस देश पर कायम करना
वो स्टेटमेंट। क्या बात कर रहे हो आप?
अरे भाई आप,
चाहते हैं। ये उस
बेकार की बात है, ऐसे
आप पॉसिबल है, पॉसिबल है
डॉक्यूमेंट के अंदर लिखा हुआ है,
ऐसी नफरत,
क्या?
उसके बिना कारण क्या है?
पॉसिबल है
डॉक्यूमेंट के अंदर
यही नफरत फैलाई गई
क्या? ये पॉसिबल है
पीएम भाई के डॉक्यूमेंट के अंदर
सवाल सवाल है, पब्लिक बहुत सारे सवाल खड़ा कर रही है,
क्या? ये पॉसिबल है? आप
डॉक्यूमेंट के अंदर लिखा हुआ है,
एक एक करके,
डेविएट कर रहे हैं, डेविएट कर
जो कागजात
एक एक
रहे हैं,
पकड़े
एक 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 करके
पूरी डिबेट को
गए हैं उसके अंदर लिखा है।
आपका सवाल। जी जी जी, मैं राय लूंगा।
डेविएट कर रहे हैं आप। एक
मेरा नाम शोएब खान है। मैं आपसे बस इतना ही कहना चाहता हूँ, जो हो चुका उस पर आप कोई बात नहीं कर।
सवाल क्या, सवाल क्या, सवाल सवाल है,
सवाल ये है कि अभी जो हमारी Population बढ़ रही है उस पर क्या, क्योंकि हमारा लैंड एरिया तो अभी नहीं बढ़ने वाला ना, सिर्फ Population बढ़ रही, तो उस पर हमें क्या कहना चाहिए कि अभी इसको धर्म के चश्मे से नहीं देखना चाहिए। जैसे हमारे सीएम साहब ने कहा है कि शायद एक वर्ग की वजह से ये बढ़ रहा है, लेकिन अभी जो लैंड एरिया हमारा है वो तो नहीं बढ़ रहा है, तो क्या रिसोर्सेज, हाँ नाम नहीं लिया लेकिन कहा तो इशारा तो है ना, कहीं ना कहीं सर इशारा तो है ना।
पर वर्ग का नाम नहीं लिया उन्होंने।
सर, सर अभी लैंड एरिया, मेरा सिर्फ इतना सवाल है कि हमारा सर, हमारा सिर्फ एक छोटा सा सवाल है सर, त्यागी सर हमसे सिर्फ एक छोटा सा सवाल है, अभी हमारा लैंड एरिया तो नहीं बढ़ रहा है ना, वो तो एज it is है बिल्कुल, लेकिन Population बढ़ी।
ठीक है, इनका सुन ले, पब्लिक है अपने बात, राइट हैंड को भी बात। शिवम त्यागी, होल्ड ऑन। अगर Population पे कोई कॉल लेनी है तो ले लीजिए, उसको धर्म विशेष के साथ जोड़ेंगे तो समस्या बढ़ जाएगी।
अमीश जी, इस देश में आपने देखा किस तरीके से सीएए से लेकर का-, किसान कानून से लेकर तमाम कानूनों पर हंगामा हुआ है। देश को सेंसिटाइज करना बहुत जरूरी है बिल लाने से पहले, वरना कमी इधर भी नहीं है और कमी इधर भी नहीं है।
अच्छा, ये सैनिटाइज किया जा रहा है।
इन्होंने शुरुआत में जो बोला था वो सब पलट जाएगा, झूठ हो जाएगा, एकदम पलट जाएंगे, ये तुरंत बोलेंगे कि मुसलमानों पर चोट की जा रही है। मैं फिर से कह रहा हूं, सेंसिटाइज करना बहुत जरूरी है।
चलिए मैं चलता हूं ना, चलिए मैं, मैं शुरू करता हूं कैंपेन,
एक
सबसे पहले हम
मैं
सेकंड, रेमानी साहब,
जाने कि
शुरू कर दूं
रेमानी साहब,
अपनी सबसे पहले हम ये जाने कि एक डिसबैलेंस होने से क्या परेशानी है, Population बढ़ने में हिस्सेदारी किसकी है,
कैंपेन, आइए,
सवाल सवाल सवाल
सबको पता है,
वो जनता के सामने आए और फिर
सवाल, बड़े
अरे सन
बिल भी आएगा।
सारे हाथ खड़े हो रहे हैं आप।
छिहत्तर से चल रहा है।
मेरा सवाल ये है कि population बिल की बात यहाँ पे हो रही है, आप ये भी कह रहे हैं कि एजुकेशन चाहिए, सब कुछ चाहिए, बट आप बार बार आके यही क्यों अटक जाते हैं कि मुस्लिम्स की population पहले ज़्यादा थी, कम है? आप यही क्यों अटक जाते हैं कि मुस्लिम्स की इतनी है, हिंदूज की नहीं है?
पकड़ लिया।
आपके मतलब चोर की दाढ़ी में तिनका, आपको लगता है कि आपकी वजह से ही या मुस्लिम्स की वजह से ही population बढ़ रही है?
कालीमुल कालीमुल।
बात बेटे आपने कही है, ये इनकी है, ये हिंदू मुस्लिम की बीमारी इनको है। हम तो सिर्फ आपको डिफेंस, हम आपको डिफेंसिव होकर ये बता रहे
आप ही ने तो अभी बोला।
आपू साहब
हैं कि मुसलमान अपनी जनसंख्या में कंट्रोल कर रहा है, उसके आंकड़े ये हैं, हम तो सफाई पेश कर रहे हैं इसमें बेटे।
पर दिख रहे ना आंकड़ों में नहीं दिख रहा। जी आप बेटा बैठिए। सर आप सवाल।
मेरा नाम बलीग नौमानी है और मैं यहाँ पे बीजेपी के प्रवक्ता साहब ने एक बात कही बिल लाने के इशू पर कि लाना चाहिए, तो उन्होंने कहा थोड़ी गर्मी बढ़ने दीजिए। तो क्या आप अभी आपका अपना अभी का स्टेटमेंट अभी
नहीं, मैंने नहीं। सर रिपीट कर लीजिए,
जी जी
देखिए।
मैं सोते हुए गलत ना बोलूं।
जी। नहीं नहीं इनको अपना हक है बात बोलने
नहीं नहीं
नहीं नहीं नहीं, आप
का।
देखिए, तो क्या आप गर्मी बढ़ाने के लिए बिल ला रहे हैं?
कैसी बात कर रहे हैं?
दूसरी बात, इस मुल्क के प्राइम मिनिस्टर को क्या बीजेपी वाले ही सीरियसली नहीं लेते? हर दूसरे दिन किसी भी बीजेपी वाले का एक स्टेटमेंट आता है कि बच्चे बढ़ाने चाहिए, तो population control क्या बच्चे बढ़ाने से होगा?
सर तन से जुदा कराएँ क्या? रोज पत्थर खाएँ क्या? रोज झारखंड के अंदर जुम्मे की छुट्टी कराएँ क्या?
अब ये कौन सा बेतुका जवाब, ये बिल्कुल बेतुका
जूता खाएँ क्या? क्यों?
तो आप प्राइम मिनिस्टर की बात को नहीं
जवाब है।
अब देखिए population पे बात नहीं
मानेंगे? आप क्या कहने का मतलब है? आप जो
क्यों?
करेंगे,
स्टेटमेंट दे रहे हैं,
इन्हें बोलने दीजिए इन्हें बोलने
हम
तो आप मिस्टर
दीजिए।
घटाएँ तुम बढ़ाओ,
मोदी कह रहे हैं
सोशल प्रॉब्लम
हम घटाएँ तुम बढ़ाओ।
कि population
अंदर से
वाह भाई वाह,
कंट्रोल
बात करते रहेंगे।
वाह भाई वाह, तुम्हारे लिए अल्लाह की देन.
कीजिए, एक तरफ आप उनके ही नेता कह रहे हैं कि आप population को बढ़ाइए, तो क्या कहना चाह रही है बीजेपी?
हम बोले भी ना, हम बोले भी ना सर, हम बोले भी ना क्या जनाब?
अपना एक स्टेटमेंट तो क्लियर करेगी या नहीं करेगी?
इनको हक है इनको अपनी बात को रखने दीजिए अम्मू साहब फिर बोलिएगा।
जी मैं पूरी बता दी ना कि आखिर आप क्या कह रहे हैं, गर्मी बढ़ाना।
पूरी बात रख लीजिए आप। आप जवाब। गर्मी बढ़ाना चाह रहे हैं आप लोग एक सेकंड। सूरजपाल सिंह सूरज अम्मू सूरजपाल अम्मू।
सर गर्मी तो बढ़ेगी, और गर्मी जून सर, मई जून में, मई जून जुलाई में गर्मी बढ़ती है सर,
गर्मी किस बात पे?
तो अब तो अब तो नवंबर दिसंबर आ रहा है, वो तो गया, वो तो जुलाई भी खत्म हुआ,
बढ़ेगी बढ़ेगी। अगर गर्दन, अगर गर्दन, अगर
अगर गर्मी बढ़नी है तो
अब तो जुलाई भी
गर्दने, अगर
स्टेटमेंट की क्या जरूरत है?
गया, अब तो नवंबर दिसंबर population पे बिल नहीं लाएँगे, तो ठंडी पड़ने वाली है,
गर्दनें कटेंगी तो गर्मी भी बढ़ेगी, अगर गर्दनें कटेंगी, कटती रहेंगी तो गर्मी बढ़ेगी।
देखिए एक एक सेकंड एक सेकंड।
नवंबर दिसंबर में ठंडी पड़ने वाली है।
अच्छा कई सारे लोग सवाल वो, वो सवाल में जी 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 जी।
मेरा नाम स्वीटी कुमारी है। मेरा सवाल ये है कि जब इंदिरा गांधी के समय से ही ये बिल पे बात हो रही है और हमारे मोदी जी के टाइम से तक ये बिल आई है, तो अभी तक ये बिल इम्प्लीमेंट क्यों नहीं हुआ, मतलब पास क्यों नहीं हुआ है?
पास क्यों नहीं बिल कब लेकर आएँगे? ये कहानी बहुत हुई। ये कह रहे गर्मी बढ़ानी है बिल विल लाना नहीं है। हमारा हमारा मकसद हंगामा खड़ा करना है। ये मतलब है शिवम त्यागी एक एक सेकंड।
मैं और मेरे देश का हर एक हिंदू ऐसा मानता है कि सरकार अगर कानून लेकर आएगी तो हम सबसे पहले वॉलंटियर करके इसको कमजोर नहीं करेंगे। आप मुझे एक चीज बताइए, आप में किसी भी तरफ से मेरा, इनका या अमीश जी का भी कोई ये डिस्क्रिपेंसी आई कि नहीं हमें नहीं करना है? जनता को जगाना भी जरूरी है। ये मतलब जो है जिनके बच्चे भी हैं और उसके बावजूद ये भड़काते भी हैं लोगों को।
जनता जागी हुई है शिवम जी, जनता जागी हुई है।
कल ये मुसलमानों में जाएँगे, उनको भड़काएँगे।
ये ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। देखिए सीए एक सेकंड
कितने लोग हैं जो
देखिए, ये
सर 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 सर,
अभी इसी पैरल
बहुत
आप आप लोगों को मैंने मौका दिया,
में एक तो
ये
भरपूर मौका दिया
बीजेपी आई
ये बहुत
सबको।
नहीं, जो बीजेपी के
इंपॉर्टेंट पॉइंट है
एक सेकंड एक सेकंड
लोग आए वो भी नहीं बोल रहे।
और हमारे अमीश देवगन साहब को बहुत पसंद आया ये पॉइंट कि मुसलमानों को जाके भड़काएँगे
हाँ भड़काएँगे।
एक सेकंड
और सीए की तरह जैसे
बिल्कुल
एक
करवाया था,
भड़काएँगे।
सेकंड सीए पे हुआ
ये
अरे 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 अरे
भाई।
स्टैंडर्ड है सरकार के
कैसी बातें कर
सीए सीए
प्रवक्ताओं का।
अरे भड़काऊ भाईजान हैं आप भाई
जनसंख्या पे बात हो रही है,
ना वो सरकार
स्टैंडर्ड क्या होता है?
भड़काने की बात कर रहे हैं।
सर
के प्रवक्ता हैं।
अरे भाई, बात करिए
ये पूरा देश जानता है।
गलत है ना ये बात।
मैं कह रहा हूँ अगर
जनसंख्या पे ना, बात करिए शिक्षा पे, बात करिए
कलीमुल कलीमुल कलीमुल
अच्छा
रोज़गार
कली कल कल
मैं बताता हूं किसने भड़काया।
पे, बात करिए स्वास्थ्य सेवाओं पे।
मैं दावे के साथ कह सकता हूं अमीश जी
उत्तर प्रदेश में चौसठ परसेंट शॉर्टफॉल है
एक सेकंड एक सेकंड
अमीश जी
स्वास्थ्य सेवाओं का
एक सेकंड एक सेकंड
मैं
और 2.4
एक
दावे के साथ कह सकता हूं अगर असदुद्दीन ओवैसी और उनके भाई का एक बयान यहाँ पूरा चला देना तो यहाँ भी आपस में हिंदू मुस्लिम लड़ने लग जाएँगे।
उनकी प्रजनन दर है। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री क्यों नहीं करते अपने यहाँ स्वास्थ्य सेवाओं को क्यों नहीं बढ़ाते?
आप इतने बड़े भड़काऊ भाईजान है ये तो रियलिटी है।
नहीं, भड़काऊ नहीं है।
आप भड़काते हैं इस देश को।
हम सरकार की आँखों में आँखें डाल के बता
यहाँ कोई लड़ने नहीं वाला।
अरे
रहे हैं
एक सेकंड एक सेकंड
भैया कैसी बातें कर रहे
कि सरकार स्वास्थ्य सेवा क्यों नहीं दे रही,
मैं
एक सेकंड एक सेकंड
सरकार शिक्षा क्यों
भड़काने की एक मिसाल देना
एक सेकंड एक
नहीं दे रही,
चाहता हूं,
सेकंड एक सेकंड।
सरकार गरीबी दूर
अब मुझे अब
आप मुझे इजाजत दें,
क्यों नहीं कर रही?
मुझे ऑडियो डाउन करने का मौका, एक सेकंड एक सेकंड
जी हाँ,
मैं
एक सेकंड
नहीं ऑडियो मत
भड़काने
एक second.
डाउन करिए।
Viewers viewers all audios down PCR all audios down.
की एक मिसाल,
देखिए, ये चर्चा बड़ी गंभीर है। इसको ना हिंदू मुसलमान हम बनाना चाहते हैं, ना हमारी कोई मंशा है। लेकिन आज एक विषय पे बात करनी पड़ेगी, क्योंकि इन्होंने बोला अमीश जी को ये बात बहुत पसंद आई। अमीश जी को तो वो बात भी बहुत बुरी लगी थी जब कहा गया था कि पंद्रह मिनट के लिए पुलिस हटा लीजिए। अमीश जी को ये भी बात बुरी लगी थी। एक सेकंड सर, अब सुनिए, आपको ऑडियो डाउन है। मुझे तो वो भी बात बुरी लगी थी, मुझे तो ये भी बात बुरी लगी थी जब कहा गया था कि वो 20 करोड़ हैं, हम 100 करोड़ हैं। ये भी कहा गया था इन्हीं के प्रवक्ता द्वारा। हमें तो वो भी बात बहुत बुरी लगी थी। और फिर ये कहते हैं कि हम हिंदू मुसलमान नहीं करते, पार्टी के नाम में मुसलमान है, और फिर कहते हैं कि हम हिंदू मुसलमान नहीं करते। इस पूरे population के मामले में जिसमें किसी ने किसी धर्म का नाम नहीं लिया, लेकिन असद ओवैसी साहब ने और उनकी पार्टी ने सीधा इसमें मुसलमान एंगल ढूंढा। और मैं कहना चाहता हूं इस देश के करोड़ों मुसलमानों से कि आपका कोई दोष नहीं है, आप सच्चे देशभक्त हो, आप सच्चे देशभक्त हो, लेकिन आपकी लीडरशिप ने आपको हमेशा let down किया है उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद। और उन साहब के सवाल से मैं बिल्कुल सहमत था, उनका सवाल जायज था जो उन्होंने बोला क्या बीजेपी का मकसद गर्मी बढ़ाना है। अगर बीजेपी का मकसद गर्मी बढ़ाना है तो वो गलत है, और मैं इसको डंके की चोट पे बोलता हूं क्योंकि population एक समस्या है। अब मैं ये कहना चाहता हूं, जो बात बोली शिवम त्यागी ने, उस बात में दम इसलिए है क्योंकि इस देश में सीए का एक कानून आता है। जनाब आप यहां बैठे हैं, आप जिम्मेदार आदमी हैं, आप यहां बैठे हैं, जिम्मेदार आदमी है, आप जनाब यहां बैठे हैं, आप जिम्मेदार आदमी है, आप यहां बैठे हैं, जिम्मेदार आदमी है। मैं हिंदू मुसलमान में कोई फर्क नहीं कर रहा, लेकिन क्या सीए में तस्लीम रहमानी आप सीए के विरोध में थे, एक हिंदुस्तानी मुसलमान बताइए जिसकी नागरिकता चली गई, उसका आप नाम ले लेंगे, मैं एंकरिंग छोड़ दूंगा।
आप आइए, आप आइए।
यहां पड़ा है माइक,
कह रहे हैं।
देखिए सबसे पहले तो मैं ये बता, ओके ओके मैं आपको
बोलिए नहीं, सब चुप रहेंगे। तस्लीम रहमानी बोलेंगे, एक नाम देना होगा आपको आज।
एक साल घर नहीं गए, घर वाले चेहरा भूल गए थे
देता हूं,
शिवम शांत शांत
पहचानना।
सुनिए
पूछिए आप।
शांत, हिंदू मुसलमान बहुत हुआ।
ना, सुन ली, सुन लीजिए।
हाँ बिल्कुल नहीं होना चाहिए।
2021 में यूपी के लॉ कमीशन ने population control के लिए उत्तर पर अरे मैं आप आप पूरी पूरी बात नहीं नहीं बात सुनिए, पूरी पूरी सुनिए, मैं बोलूँगा, मैं मैं सवालों के जवाब से नहीं घबराता, मैं जवाब दूँगा, आप सुनिए।
मैंने आपसे तो सवाल पूछा, पहले उसका जवाब दीजिए ना। नहीं, बात तो आपको जवाब देना पड़ेगा ना मेरे सवाल का। जवाब, सवाल का जवाब मिलना चाहिए नहीं मिलना चाहिए?
लॉ कमीशन ने
किसकी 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 पॉपुलर, किसकी नागरिकता गई, किसकी नागरिकता गई?
अरे मैं नागरिकता का ये ये मौजू नहीं है, लेकिन मैं आपको जवाब दूँगा।
नहीं नहीं, बताना पड़ेगा। अरे क्यों मौजूद नहीं है? आपने आपने एक साल प्रदर्शन
उत्तर तो मौजूद था, आज नहीं।
आप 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 सच क्यों नहीं?
किया, आपने एक साल जनाब प्रदर्शन किया, मैं हम्बली आपसे पूछ रहा हूं, किसकी नागरिकता गई? एक मुसलमान नागरिक बताइए जिसकी नागरिकता गई।
मैं मैं बहुत ही।